हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जब भी हम लोग अपने मटेरियल एडिटर में जब यहाँ पर गेट मटेरियल पे क्लिक करते हैं तो हम लोग का ये ओल्ड वाला मटेरियल एडिटर ओपन हो जाता है। अगर आपका ये एरर आ रहा है, इस तरह का एरर आ रहा है, आप मटेरियल एडिटर ओपन कर रहे हो, आपका ओल्ड वाला ओपन हो रहा है, इसको फिर से रिन्यू कैसे कर सकते हो, न्यू कैसे कर सकते हो, तो उसका क्या रास्ता है, अगर आपको ये जानना है तो ये वीडियो देखते रहिए और सीखते रहिए। pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। और आपके पास स्केचअप का मॉडल है, आपको उसके अंदर लाइटिंग, टेक्सचरिंग एंड रेंडरिंग कराना है अच्छी क्वालिटी में, वो भी लोएस्ट प्राइस में, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ईमेल आईडी दिया हुआ है, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो रेंडरिंग कराने के लिए। ठीक है, अभी यहाँ पर देख सकते हो मैं यहाँ पर यूज़ करूँ टू थाउजेंड एटीन, 2018 का ये सॉफ्टवेयर है, इसके अंदर ये एरर्स आ रहे हैं। तो इस एरर को कैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले तो आपको अपना 3ds Max को बंद कर देना है, क्लोज कर देना पूरी तरह से, ओपन नहीं रखना है। तो मैंने 3ds Max को बंद कर दे रहा हूँ। ये पुराना 3ds Max है, ये 2017 है, इसके अंदर भी ऐसा एरर तो नहीं है, 19 में भी एरर नहीं था, बाकी सिर्फ एरर था 2018 के अंदर मेरे में एरर आ रहे थे। ठीक है, तो एरर कैसे सॉल्व करना चाहिए, सबसे पहले तो आपको ध्यान देना है, सबसे पहले आपको हिडन वाली जो फाइल्स है उसको अनहाइड करना आना चाहिए। आपके पास अगर विंडोज़ 10 है तो उसके लिए आपको काफ़ी इजी हो सकता है। इधर पे ऊपर की तरफ आप देखोगे, यहाँ पर जस्ट ऊपर की तरफ यहाँ पर लिखा है व्यू, व्यू के ऊपर जस्ट क्लिक करना है। इधर पे हम लोग को मिलता है ऑप्शन, ऑप्शन में हम लोग को जाना है, क्लिक करना है। ऑप्शन बटन पे जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर हम लोग को फोल्डर एंड ऑप्शन ये ओपन हो जाता है। इसके अंदर हम लोग को जाना है व्यू के अंदर। व्यू के अंदर जाने के बाद यहाँ पर ये डोंट शो हिडन फाइल पे डिफॉल्ट ये सेट होता है, तो इसको आपको क्या करना है, show hidden file folder and drive पे क्लिक करना है। जो भी हिडन फाइल एंड फोल्डर्स है वो ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो इसको ओके करना है। जैसे मैं ओके करूँगा तो फिर मेरे को जाना है अपने सी ड्राइव में। मेरा सी ड्राइव काफ़ी भर चुका है। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जाना है यूज़र्स में, और आपका यूज़र्स क्या है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी मैं आपको कैसे बताऊँ आपका यूज़र क्या हो सकता है, तो इसके लिए अगर आपको नहीं पता है कि आपका यूज़र क्या है तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो, अपना इधर पे देख सकते हो आपका यूज़र नेम क्या हो सकता है। अपने प्रोफाइल में जाके देखिए, अपने इधर पे जा सकते हैं अकाउंट चेंज, तो इधर पे आपको यूज़र नेम पता चल जाना चाहिए। I think मेरा तो गेम से रिलेटेड है, गेम प्ले डी एस पी, तो इस नाम से है, तो मेरा गेम करके एक यूज़र नेम है जो आपने यूज़र नेम बना कर रखा है डिफ़ॉल्ट, तो वो उस यूज़र नेम पर ही फोल्डर आपको ओपन करना है, ना ही डिफ़ॉल्ट पे, ना ही इस पे, ना ही पब्लिक पे। फिर इसको जैसे ही आप ओपन करोगे आपको इधर पे ओपन होगा कुछ इस तरह से ये फाइल। इधर पे आप जाना है आपको यहाँ पर एप्लीकेशन डेटा के अंदर। एप्लीकेशन डेटा में फिर आपको जाना है लोकल पे। लोकल पे जाने के बाद फिर आपको जाना है ऑटोडेस्क में फोल्डर में। ऑटोडेस्क के फोल्डर में जाके 3ds Max में जाना है। अब इधर बहुत सारे 3ds Max के इधर पे वर्जन्स दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि आपने जो जो इंस्टॉल करके रखा है उसके वर्जन आपको यहाँ पर शो हो गए। जिस वर्जन में आपके एरर्स आ रहे हैं, जैसे मेरे इस कौन से वर्जन में एरर आ रहा है, मेरे 18 में एरर आ रहा है, उस फोल्डर में मैं जाऊँगा। इसके अंदर हम लोग को मिलता है ई एन यू फोल्डर। इसको मैं चाहूँ तो पूरा डिलीट करके पूरा रीसेट कर सकता हूँ। पूरा डिलीट कर दूँगा, पूरा मेरा 3ds Max reset हो जाएगा। या फिर राइट क्लिक करके आप डिलीट करके देख सकते हो। या फिर मेरे को सिर्फ वो जो मटेरियल का ही इशू है तो उसको ही सिर्फ मेरे को सॉल्व करना है, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, उसके लिए हम लोग को बस जाना है अपने प्लगइन फोल्डर के अंदर, ई एन यू फोल्डर के अंदर, plugin plug C F G dash in folder में इसको ओपन करता हूँ। इसको ओपन करते ही हम लोग नीचे की तरफ हम लोग देखेंगे इधर पे एक फाइल का नाम होगा जिसका नाम होगा एस एम ई। इसको हम लोग को ओपन करना है। ओपन करते हैं कैसे, हम लोग राइट क्लिक करते हैं, इसको करते हैं एडिट। एडिट करना है आप यहाँ पर, या फिर आपको यहाँ पर एडिट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर नोटपैड में एडिट ओपन विथ कर सकते हो। ठीक है, नोटपैड में ओपन विथ करने के बाद फिर आपको यहाँ पर जस्ट नीचे की तरफ आपको ये जो टेक्स्ट है आपको इसको फाउंड करना है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो इधर पे लिखा है show material browser 1 and use old material browser 1, यानी कि हमारा यूज़ हो रहा है ओल्ड Material Browser. इसके मतलब 1 का मतलब वैल्यू दी गई है, हाँ ये यूज़ हो रहा है। जो चीज़ यूज़ नहीं करनी है उसको हम लोग को ज़ीरो वैल्यू देनी चाहिए, जो यूज़ करनी है उसको हम लोग को 1 वैल्यू देनी चाहिए। जैसे इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें देखो 1 1 डाला हुआ है, grid show, grid not show, इधर पे आपको ग्रिड को भी गायब कर सकते हो, इधर पे कस्टमाइज कर सकते हो। तो इधर पे क्या है कि हम लोग को क्या चाहिए, मुझे जो ओल्ड वाला ओपन हो रहा है उसको नहीं करना है ओपन, तो इसको मैं ज़ीरो कर दिया। तो ज़ीरो करने के बाद फिर हम लोग कर देना है इसको सेव, इस फाइल को कर दिया सेव। जस्ट सेव करने के बाद फिर मैं वापस आता हूँ अपने 3ds Max में, अपना 3ds Max 2018 को ओपन कर लेता हूँ। अभी यहाँ पर ओपन करके आपको दिखाऊंगा। तो इसके हमारा जो Material Browser जो ओल्ड वाला ओपन हो रहा था वो अब पूरी तरह से रीसेट हो जाएगा, फिर से हमारा न्यू वाला Material Browser आना चालू हो जाएगा। यहाँ पर हमारा 3ds Max open हो रहा है और कुछ भी मैंने रीसेट नहीं किया यहाँ पर, सिर्फ मैंने अपने Material Browser को सेट कर दिया। यहाँ पर बस उसका सेटिंग थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, 1 वैल्यू चली गई थी, इसके वजह से वो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी, तो उसको मैंने बस 1 से लेके इधर पे 0 कर दिया। तो इसका मतलब कि वो Material Browser अभी यूज़ नहीं होगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पर देख सकते हो जैसे ये ओपन हो जाता है तो उसको चेक करते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पर 3ds Max open हो चुका है। मैं अपना मटेरियल एडिटर को ओपन करता हूँ। मटेरियल एडिटर को ओपन हो जाने के बाद फिर अभी मैं यहाँ पर इसको फिर से इधर पे क्लिक करने के बाद ही पता चले कि हम लोग का वो नया वर्जन ओपन हो रहा है कि नहीं, ओल्ड वाला ओपन हो रहा है। क्लिक करते हैं।
ये देख सकते हो हमारा पूरी तरह से रीसेट हो चुका है Material Browser. जो हमारा न्यू वर्जन का Material Browser था वो फिर से मेरा वापस आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। इस तरह से हम लोग अपने Material Browser को फिर से रीसेट कर सकते हैं, Material Browser को फिर से वापस लेके आ सकते हैं ओल्ड में। और आपको ओल्ड वाला पसंद है तो आप ओल्ड में भी फिर से वापस लेके जा सकते हो। इधर पे जो मैंने जीरो वैल्यू दिया हो इसको आप वन वैल्यू करके फिर से ओल्ड में लेके जा सकते हो, अगर आपको ओल्ड वर्जन वाला Material Browser पसंद है, उसके अंदर आपको यूज़ करने में आसानी होती है तो, ठीक है। तो फिर बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए ताकि वो भी जान सके कि हम लोग इस तरह से अपने ओल्ड मटेरियल को न्यू Material Browser में कैसे सेट कर सकते हैं।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हो आप लोग तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाजू के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।